आज हम Zaika apne kitchen में बनाएंगे बहुत ही Tasty वाला नाश्ता। ना समोसे ना रोल, बहुत ही झटपट बनने वाला और सबकी पसंद का बहुत ही क्रिस्पी वाला नाश्ता। इसे बनाना बहुत ही आसान है और जब आप इस नई ट्रिक से नाश्ता बनाएंगे ना तो यकीन मानिए खाते रह जाएंगे।
तो चलिए बिना देरी किए हुए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक बाउल में लिया है एक कप गेहूं का आटा। के आटे का इतना मज़ेदार नाश्ता जो भी खाएगा एक ही सवाल करेगा कि इसको आपने कैसे बनाया। इस नाश्ते को तीखा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे। और इसमें अब जाएगा एक बड़ा लाल टमाटर जिसको हमने चॉप करके लिया हुआ है, वो भी हम इसमें शामिल कर देंगे। और इसमें अब जाएगा खीरा। तो यहाँ पर हमने एक बड़ा खीरा लिया था, इसको कद्दूकस करके इसका सारा पानी हमने निचोड़ दिया है। कद्दूकस किए हुए खीरे को हम इसमें ऐड कर देंगे। खीरा वैसे तो हम सलाद में खाते हैं, पर आपको ये नहीं पता होगा कि इससे नाश्ता भी बनाया जा सकता है। और इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज की प्याज जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया है, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें हम ऐड करेंगे सूजी। तो यहाँ पर हमने आधा कप सूजी ली है, ये टोटल छोटे चार चम्मच सूजी है। सूजी को हमने इसमें ऐड कर देना है। एक कप गेहूं के आटे में हमने चार चम्मच सूजी ली है। अगर आप आटा ज़्यादा लेते हैं तो आप सूजी भी डबल कर दीजिए। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सूखा हुआ हरा धनिया। आप चाहें तो इसमें ताज़े हरे धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें हमने जो खीरे का पानी निकाल कर डाला था वो भी हम इसमें डाल देंगे। खीरे में बहुत पानी होता है और ये हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। और इसको हमने चम्मच की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने जो खीरे का पानी इसमें डाला है उसके संग हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बाद में हम ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डालते जाएंगे। तो यहाँ पर हमें पानी की और ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसमें एक कप पानी और डालेंगे। तो पहले हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे और इस बैटर को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हम सारे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर हम ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डालते जाएंगे और इसका एक गाढ़ा सा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा गाढ़ा बैटर नहीं बनाना है, बस हल्का सा गाढ़ा बैटर बनाकर तैयार करना है। और इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले और इसमें हम डालेंगे वन फोर टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर और इसमें अब जाएगा वन टीस्पून के करीब नमक। हल्दी पाउडर से इस नाश्ते का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब कुटी हुई लाल मिर्च। आप चाहे तो इसकी जगह पिसी हुई लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब मिक्स मसाला। आप चाहे तो इसकी जगह पिसे हुए गर्म मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। और इस सारे मसालों के संग मिक्सचर को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा जो बैटर है उसको हमने अच्छे से मिक्स करना है। और जो ये नाश्ता है वो गर्मियों का बहुत ही झटपट बनने वाला नाश्ता है और बच्चे बड़े सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जब भी कुछ चटपटा मज़ेदार बढ़िया सा खाने का मन करे तो आप इस नाश्ते को झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो सारा बैटर है वो तैयार हो चुका है। ये बैटर हल्का सा गाढ़ा है तो इसमें हमने थोड़ा सा पानी और ऐड करना है।
आप अपने ज़रूरत के हिसाब से पानी इसमें ऐड करें। तो यहाँ पर हमने टोटल इसमें एक कप पानी ऐड किया है। आधा कप पानी पहले हमने ऐड किया था और आधा कप पानी हमने इसमें ऐड किया है और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमने सारे मसालों को अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है और ये बहुत ही अच्छे से मिक्सअप हो चुका है और हमारा बैटर बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हम रखेंगे एक छोटी सी प्यारी सी कढ़ाई। आप चाहें तो इसको किसी बड़े बर्तन में या किसी तवे पर भी बना सकते हैं। और इस नाश्ते को हम करेंगे सेलो फ्राई। तो इसके लिए हम कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। ऑयल को हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। दो बड़े चम्मच हमने इसमें ऑयल डाला था। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा, गैस के फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। मीडियम करने के बाद हम जो बैटर है वो इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने बैटर को इस तरीके से शेप दे देना है। आप चाहें तो इसको किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो यहाँ पर बैटर को हमने इसमें डाल दिया है कुछ इस तरीके से। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम रखना है। अगर हम इसको हाई फ्लेम पर कुक करेंगे तो ये अंदर से कच्चा रह जाएगा, बाहर से तो सिक जाएगा, इसलिए हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। जब ये एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा तो हम इसको इस तरह से पलट देंगे। ये देखिए बहुत ही ईजिली बन जाता है और बहुत ही झटपट बनने वाला नाश्ता है जो कि बहुत ही पसंद आएगा सबको। तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने में हमने घर में रखे हुए सामान का इस्तेमाल किया है और ये बहुत ही इजीली बन जाता है और इसका कलर आप देख सकते हैं कितना फैंटेस्टिक आया है और दो मिनट में ये फ्राई हो जाता है। अगर आपके पास खीरा है तो आप इस नाश्ते को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और खीरा बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है और जो बचा हुआ ऑयल है इसमें हम इसी तरह से और नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे। सारा नाश्ता हमने इसी तरह से बनाकर रेडी कर लिया है। तो लीजिए हमारा यम्मी टेस्टी हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तेल का इस्तेमाल आप अपने हिसाब से इसमें कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। दिखने में जितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Take care, good care, bye.